Brought to you by Agilis Diagnostics फेल टेस्ट की बाद आती है तो मैं फरोसा करता हूँ इंडियास लार्जस डागनोस्टिक्स कमपनि अजिलिस डागनोस्टिक्स खुद को टेस्ट करते हो जिन लोगों का जन्म दिन 21 अक्टूबर को है उन्हें हम सबकी तरब से जन्म दिन की हार्दिक्षुब कामनाएं आने वाले वर्ष में अपने स्वास्थ का ध्यान रखें करियर में बदलाव के बाद सुधार होगा धन संपत्ती की समस्या हल हो जाएगी विवाह और संतान के मामलों में अभी विलंब होगा क्या करेंगे पूरे साल भर ब्रिहस्पती मंत्र का जब करें ओम ब्रिम ब्रिहस्पतये नमहां तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा होगा आज की जिग्यासा बड़ी महत्वपून है क्योंकि जिग्यासा ये है कि अगर पूजा करने के दोरान कोई मूर्ती तूट गई या मूर्ती का कोई हिस्सा तूट गया तो क्या ये अपशकुन है क्या ये कोई बुरा संकेत है देखिए पूजा के दोरान या वैसे भी देवी देवता की मूर्ती तूटना लापरवाही भी हो सकती है और पुरानी होने की वज़ा से भी मूर्ती तूट सकती है शिवलिंग के खंडित होने से या ना होने से कोई फरक नहीं पड़ता खंडित शिवलिंग की पूजा आप आँख मूद करके कर सकते हैं लेकिन अगर कोई मूर्ती खंडित हो जाए तो उसे तुरंत हटा करके जल प्रवाहित कर दें और साथी साथ उसी समय किसी निर्धन व्यक्ति को अन का या वस्त्र का दान कर दें अगर आप ऐसा कर देते हैं तो मूर्ती के खंडित होने का कोई भी दुश्प्रभाव आपके जीवन पर नहीं पड़ेगा आज के महा उपाय में हम आपको बताते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको जल्दी करजे से छुटकारा मिले तो क्या करेंगे हर बुद्धवार को भगवान गणेश को दूरवा अरपित करें और गणपती से प्राथना करें कि करज से जल्दी छुटकारा मिले इसके साथी साथ बुद्धवार को गाय को हरा चारा भी खिलाएं और करज लेने या देने का कोई भी काम करना है वो बुद्धवार को ही करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आप जल्दी से जल्दी अपना करज चुका पाएंगे देखें दीपक आप जलाते हैं बिलकुल जलाईए उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन दीपक को मुह से फूंक करके कब ही मत बुझाईएगा दीपक को फूंक करके बुझाना उचित नहीं है अगर आप दीपक जलाने के बाद मुम्बत्ती जलाने के बाद मुह से फूंक करके इसे बुझाएंगे तो इससे जीवन में दरिद्रता आएगी और आपका स्वास्त्य खराब होगा अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को जोतिश के माध्यम से सुलजाया जाए तो आप हमसे संपर्थ कर सकते हैं जुड़ सकते हैं एश्चो तक पर